जल नल योजना की लोग तारीफ करते हैं। देखिए, चूँकि दलित समाज का मोहल्ला है, ये देखिए, ये नल जो है, इसमें नल भी सीधा नहीं लगा हुआ है। आप समझिए इस तरह के हालात हैं।
सबके नले नले प्लस्तर भेल हमरा सबके तऽ नले नले प्लस्तर भेबे न कयलक।
प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत घर नहीं बनता है तो मेरी कोशिश है कि चुनाव के बहाने आपको ये सब हकीकत दिखाई जाए कि किस तरह से गांव में विकास के नाम पर अभी भी कुछ नहीं पहुंचा है। पाँच किलो राशन मिलता है कि नहीं?
पाँच किलो नहीं मिलता है चार किलो मिलता है।
उसमें भी चोरी है।
हाँ उसमें चोरी है।
गाड़ी काहे नहीं देंगे कार देंगे के हम।
तो आपकी जो
क्या करता है मुखिया है तो? एगो चौपो कल नहीं दिया है।
देखिए, किसी का घर नहीं बना सरकारी मदद से।
ना कोई सी किसी के नहीं।
बीना देवी जीती हुई कभी आई है? देखे हैं आप उनको?
ना ना अथी देख।
अपने सांसद को नहीं देखे हैं?
ना।
और जहाँ से सांसद हैं बीना देवी, उनके जाति विशेष के लोगों के गांव में बड़े बड़े गेट बनाए गए हैं और दलित समाज के लिए घर भी मैसर नहीं है। मेरा काम पत्रकारिता है और मैं उसको छोड़ना नहीं चाहता हूँ। मैं वैशाली ज़िले में हूँ और वैशाली लोकसभा से कैंडिडेट भी हूँ और आपको स्थिति दिखाऊंगा कि आज भी लोग फूस के घरों में हैं। और प्रधानमंत्री आवास योजना मुजफ्फरपुर एक ऐसा ज़िला है जहाँ सालों से बंद है। और सोचिए, मैं दलित समाज के मोहल्ले में हूँ और ये देखिए, ये ये फूस के घर हैं। आपको दिखाऊंगा जल नल की क्या स्थिति है, नल भी नहीं लगाए, किसी का घर नहीं बना सरकारी मदद से।
ना कोई सी किसी के नहीं। किसी के न मदद से नहीं बना है। सब कमा उमा किसी से।
तो जो आप जिन लोग को वोट देते हैं, बीना देवी जीती हुई कभी आई है? देखे हैं आप उनको?
ना ना अथी देख।
अपने सांसद को नहीं देखे हैं?
ना।
आई है कभी इधर?
ना कहियो ना।
आप लोग से नहीं मिलने आती है?
ना।
ये देखिए, जल नल की भी स्थिति बताऊंगा। है कोई नहीं आ रहा है मदद करने, नहीं आता है कोई?
ना केहू ना।
है? क्या करते हैं भैया आप?
रोज़गार है।
बेरोजगार हैं?
हाँ कमाते हैं खाते हैं।
तो कोई कोई मदद करने कोई नहीं आता है? ये घर उर ऐसी फूस का है।
हम्म हम्म। उसका है।
ये ये देखिए, जल नल योजना की लोग तारीफ करते हैं। देखिए, चूँकि दलित समाज का मोहल्ला है तो हटाइए जरा पैर। ये देखिए, ये नल जो है, इसमें नल भी सीधा नहीं लगा हुआ है। आप समझिए इस तरह के हालात हैं। यहाँ टूटी नहीं लगाया, नल नहीं लगाया,
लगा था।
तो क्या हो गया?
खोल दिया पानी नहीं आता है तो खोल दिया है वो इसी से।
और ये कोई किसी का प्रधानमंत्री आवास योजना में घर नहीं बना हुआ है।
नहीं।
कोई नहीं मुखिया है अपना बहन है।
हम्म?
सुनिए ना मुखिया जी के, के मुखिया है हमरा अथी के वो आता है।
गाली मत दीजिए।
गाड़ी काहे नहीं देंगे कार देंगे के हम।
तो आपकी जो
क्या करता है मुखिया है तो? एगो चौपो कल नहीं दिया है।
देखिए, बच्चा को लग जाएगा। आ यहाँ जो सांसद हैं आपकी, वो आती हैं कि नहीं?
लोग तो ऐसे आता है,
एमपी साहब आती हैं? क्या नाम है एमपी का?
मालूम नहीं, हम बड़महल नहीं रहते हैं।
अच्छा, नाम नहीं पता है। क्या नाम है वो आपके सांसद का?
संसद का आशा के
आपकी सांसद जो एमपी है, नाम ही नहीं पता है।
नहीं।
सोचिए,
सबके नले नले प्लास्टर भेल, हमरा सबके तऽ नले नले प्लास्टर भेबे न कैलक। कथीके मुखिया भेलखिन? मुखिया हथिन जब कामे न करतथिन कुछो तो कोन फायदा मुखिया भेला।
सबसे ज़्यादा गाज मुखिया जी पर गिरता है, जो लोकल रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। इनको एमपी का नाम नहीं पता है। देखिए, नल जल वाला योजना जो था वो अच्छी योजना थी, लोगों को पानी मिलना चाहिए था। ये देखिए, आज भी लोग फूस के घर में, दलित समाज के लोगों की मजबूरी है, फूस के घर में लोग गुजर बसर करते हैं। ये तस्वीरें दिखा रहा हूँ आपको। ये देखिए, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत घर नहीं बनता है तो मेरी कोशिश है कि चुनाव के बहाने आपको ये सब हकीकत दिखाई जाए कि किस तरह से गांव में विकास के नाम पर अभी भी कुछ नहीं पहुंचा है। मतलब यहाँ प्रधानमंत्री आवास योजना में दलितों का तो कम से कम घर नहीं बन रहा है।
शायद हम लोग को तो नहीं देखे हैं और पता भी नहीं है, देख भी नहीं रहे हैं। आप लोग तो खुद देख रहे हैं, कहीं कुछ नहीं दिख रहा है।
तो ये, ये स्थिति है। और मैं सोचता हूँ कि कई बार सोचता हूँ कि मैं गलत तो काम नहीं कर रहा हूँ, पत्रकारिता ही करना चाहिए था। फूस के घर में आज भी लोग रहने को मजबूर है। प्रधानमंत्री कहते हैं कि करोड़ों घर दे दिए हैं और ये पोल पट्टी खुल रही है, ये लोग बहुत नाराज़ हैं। तो पाँच किलो राशन मिलता है कि नहीं?
पाँच किलो नहीं मिलता है, चार किलो मिलता है।
उसमें भी चोरी है।
हाँ, उसमें चोरी है।
और गैस सिलेंडर?
गैस सिलेंडर न मिला, कितना का मिला है, कितना का नहीं मिला है।
तो गैस भरवाते हैं उसमें?
हाँ, भरवाते हैं।
कितना में गैस आता है?
तो पहले तो बारह सौ लेता था,
अब कितना ले छै?
अब ज़्यादा हो गया, चौदह सौ रुपया लेता है गैस भरा।
तो पाँच किलो राशन चौदह सौ के गैस कहाँ से भरो? चूल्हा पर खाना बनबै छियै कि ए, गैस पर?
अखन तो चूल्हे पर खाना बन रहा है।
गैस पर ना, महंगा बहुत है।
हाँ, बहुत महंगा हो गया।
आई घर अपने ही के है?
हाँ, ये तो घर है सास के ईंटा वाला है, हम उसके घर अखनी मिलबे ना किए।
तो घर नहीं दिया सरकार ने?
कहाँ दिया अभी?
कहाँ पाँच गो छः गो पोता पोती है। हम तो बुढ़िया हो गेली, उहे एगो घर हमरा है हमरे नाम के उहे पुरान। आई पोता तीन गो पुतो है, आठ गो दस गो पोता पोती
कोनो के नहीं मिला, तीन गोतनी तीनों गोतनी से एको गोतनी के अखनी घर नहीं मिला।
तो जगह कोनो के सरकारी घर ना बन है।
बनल है और के और के नहीं बनल।
ये भारत है, भारत का वैशाली है। सोचिए, वैशाली में पचहत्तर साल से रिप्रेजेंटेटिव जो है वो जनरल कैटेगरी के लोग हैं। इसी वैशाली में आपको कुछ ऐसे गांव दिखाऊंगा जहां शानदार गेट बना हुआ है, जाति विशेष के गांव में गेट बना हुआ है। और चूँकि ये शेड्यूल कास्ट के लोग हैं, दलित समाज के लोग हैं, तो इनकी कोई सूद लेने वाला नहीं है। कहाँ रहते हो दोस्त? हैं, क्या नाम है?
मंटू नाम है।
कहाँ रहते हो आप?
यहाँ रहता बिहार।
यहीं रह चुकी, कहीं बाहर रह छा?
नहीं, यहीं रहता।
तो बाल तो बढ़िया कटवाए हुए दोस्त। क्या करते हो?
काम करते।
क्या काम करते हो?
खैनी के।
कितना पढ़े लिखे हो?
नहीं है पढ़े लिखे।
तो आपके सांसद का क्या नाम है?
नहीं है पता।
कभी देखे हैं उनको?
नहीं।
तो ये ये दुर्दशा है और इसीलिए हम लोग चाहते हैं कि ये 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 हालत बदली है और ये हालत बदलनी चाहिए। इसलिए मैं तस्वीरें दिखा रहा हूँ कि गरीब लोगों के यहाँ तक नेता भी नहीं आते, इनकी वोट को लोग टेकन टू बी ग्रांटेड लेते हैं। मेरी कोशिश है कि ऐसे लोगों तक पहुँचा जाए जिन तक कोई पहुँचा नहीं है, उसकी रिपोर्ट भी दिखाई जाए, खबरें भी दिखाई जाए आपको। चुनाव के साथ साथ वोट रिपोर्टिंग भी होगी और ये सब देख के दुख होता है कि सरकारी योजनाओं का इनको लाभ नहीं मिल रहा है, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत इनको घर नहीं मिल रहा है और ये लोग अपने मतलब बदकिस्मती पर रो भी नहीं सकते हैं, बोल भी नहीं सकते, क्योंकि उनको एजुकेशन से दूर कर दिया गया है, शिक्षा से दूर कर दिया गया है। तो मेरी कोशिश है कि मैं इसी बहाने, चुनाव के बहाने गांव भी घूमूं, आपको गांव की हकीकत भी बताऊं कि किस तरह से आज भी इस देश में दलित, पिछड़े, किसान, बैकवर्ड जो लोग हैं वो लाचार और बेबस हैं। उनके हिस्से में न ज़मीन है, न नौकरियां हैं, न पढ़ाई लिखाई है। एक बाबा साहब का वोट का अधिकार है, वो भी अभी वो नहीं कर पाते हैं सही से। तो देश की राजधानी दिल्ली में जब हम लोग बैठ के बातें करते हैं बड़ी-बड़ी, इस बार मुझे अच्छा अनुभव हो रहा है। मैं पहले शहरों में रिपोर्टिंग करता था, पटना, दिल्ली, हाजीपुर, राजधानी में रहता था, कैपिटल में रहता था। चुनाव लड़ने की वजह से मैं गांव में घूम रहा हूं और गांव की दुर्दशा अभी भी जो खासकर जो बैकवर्ड समाज के लोग हैं, दलित समाज के लोग हैं, उनकी वैसी हैं। यहाँ लोगों के पास प्रधानमंत्री आवास योजना नहीं बनी है, में घर नहीं बना, और जहाँ से सांसद हैं बीना देवी, उनके जाति विशेष के लोगों के गांव में बड़े-बड़े गेट बनाए गए हैं और दलित समाज के लिए घर भी मैसर नहीं है। shambhu kumar singh, national Dastak, Vaishali, Bihar.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।